वीडियो ने देखा था इस पोरफाइट का स्ट्रक्चर और उससे लास्ट वीडियो में एंथोशिरोस की कापी सारी वीडियो कवर कर चुके हैं सारे बहुत सारे टॉपिक हो चुके हैं आप कंप्लीटी देख लीजिए यह लाक्स लास्ट लेक्चर होगा इसमें दो तीन टॉपिक कवर करेंगे डाइसेंस ऑप कैप्शियूल स्ट्रक्चर ऑप स्पूर और लाइप साइकल ऑप एंटो शिरॉस यह सारे टॉपिक में कवर प्रवेक्स तुदब बेस कैप्सियूल डेहिस करता है मतलब फटा समय से रिलीज होती है एस पोर्स कब किस स्टाइल में अफेक्से बेस की तरफ उपर से नीचे की तरफ एक्रोपी बेसी पीटली एज़ दा कैप्सियूल मैच्यूर इट्स टिप बिकम ब्राउने सो ब्लै जो देशनस की लाइन होती है वर्टीकल लाइन वह जेक ट्लेयर में एंपीर करती है दिखने लगती है डाइशन सम्देक्स एज यूजी बाइट टू लोगीट्यूनल लाइन अकेजनली इट इज वाइसिंगल लाइन और रेयरली वाइफोर लाइन जो डैशनस होता है आर लाइनिंश प्रेजेंट ऊसकती है जब मैच्चिर हो जाते हैं काप्सйос tools की वह ड्राइं कर जाती है और स्टेंक कर जाती सूँग जाती है कॉल सिपचले बरेलिट एक्पिर इनाथ पीछई ओल एर और लॉंगय भूआ यह लाइन अटेश्टेशन इन्ट इच्टेंड बाट स्पेस और कॉंसिकोएंटली जो नेरो स्लिट्स होती हैं वो एपिर करते हैं कैप्सूल वॉल में सेलो ग्रूप्स के अलॉग जो कि लाइन ऑप डेशन होती है जो धीरे धीरे बाइट करती है चौनी होती है और बेस की तरह ग्रो करना सुरू करती है इसका रिजल्ट क्या होता है दो बाल्ब्स बन जाते हैं कैप्सूल वॉल में स्टिल अटेज़ एड़ी टिप एंड एक्सपोजिंग दा कॉलमेला इस दम मास ऑप स्पोर्स एंड स्यूडो एलेटर्स और जो टिप में क्या अटेच होता है वी तक स्पोर्स मास ऑप स्पोर्स और स्यूडो एलेटर्स और कॉलमेला को एक्सपोज कर रहे होते हैं तिखा रहे होते हैं बाहर की तरफ दू बाल्ब्स दस सेपरेटेड डाइवर्ज एंड ट्विस्ट हाइग्रोस्पोपिकली जो दो बाल्ब्स होते हैं वो सेपरेट हो चुक कर जाते हैं और सपोर्स को लूज होने में हेल्प करते हैं आस तवीस्टिंग ओभाल्ब्स एंड नबूब्मेंड ऑफ दिसेडिटर्स इन एक्सपूर्ज मास हेल्प इन श्रीडिंग ओब देस्पोर्स एर करेंट्स आल्लसो help in dispersal of spores जो twisting होती है pseudolators की bulbs के pseudolators के bulbs की जो twisting होती है वो spore mass को expose करती है और spores को setting में help करती है और जो air currents होती है हवा होती है वो dispersal में help करती है spore के यह होगे dehisions अब structure देखेंगे है स्पोर का spores are haploid, uninucleate, semi-circular with a conspicuous tri-radiate mark spores होते है haploid होते है NN number होता है nucleus उसमें chromosome uninucleate, single nucleus होता है semi-circular होते है और एक conspicuous tri-radiate mark दिखाई देता है each spore remains surrounded by two ball layers हर एक spore दो ball layers से घिरा रहता है the outermost layer is thick ornamented and is non-age exospore जो outermost layer होती है वो thick होती है और उसे हम exospore गोलते है it varies in color from species to species alag-alag species में इसका color alag-alag होता है inner layer is thin and is non-age inner layer thin होती है पतली होती है और इसे हम endo spore बोलते है ball layers and close colorless plastics oil globules and food materials ball layers में colorless plastics oil globules होते है और food materials होते है यह होगे structure spore का अब हम spore का germination लेखेंगे और young gametophyte का formation लेखेंगे क्या heading है germination of spore and formation of young gametophyte at the time of germination spore absorbs butter and swells up जब germination होता है तो spore butter absorb करता है और food जाता है exospore ruptures at the tri-radiate mark and endo spore comes out in the form of a tube it is called germ tube जो एक जो spore होता है वो फटे जाता है ruptures कर जाता है tri-radiate mark पे और endo spore बाहर आते है एक tube की form में जिसे हम germ tube बोलते है contents migrate into the germinal tube here the colorless plastics turn green जो content होता है पूरा वो germinal tube में migrate कर जाता है चला जाता है जहांपे colorless plastics green बन जाते है उनका color green बन जाता है colorless plastics का two successive walls are laid down at the tip of a germinal tube resulting in the formation of three cell filament two successive walls बन जाएंगी germinal tube की tip पे और क्या बनाएंगी three cell filament का formation करेंगी the upper cell divides by a vertical division at the right angles to form eight cell octane stage जो upper cell होगी वो vertical division के through divide करेंगी right angle पे और eight cells बना लेंगी और एक octane stage हमें दिखाई देगी this stage is non-end spalling अब यह term आपको याद रखना है इस stage को हम spalling बोलते हैं जब germination हो रहा होता है तो eight cell octane stage है उसे हम spalling बोलते हैं यह आपके objective के लिए काफी help पूल रहेगा अगर आप इसे याद रखेंगे the tier of four cells function as apical cells and form the new gametophyte जो four cells का tier है वो apical cell की तरह function करेगा और नया gametophyte बना लेगा apical cell यहीं से growing point यहाँ प्रिजेंट होता है यहीं से growth start होती है यह भी आपको याद रखना है फर्स्ट राइजोट डिवलप्स एज एन इलोंगेशन अफ एन शेल अब दे यंग थैलस फर्स्ट राइजोट होता है वो किसी भी यंग थैलस का यह लोंगेशन करवाता है किसी भी सेल का किसी भी सेल का इलोंगेशन होगा और वो राइजोट बनाएगा यंग थैलस के कोई भी सेल डिवलप्स करेंगे और राइजोट बना लेंगे ऐसे ग्रोथ प्रोशीट्स तब म्यूसिलेज श्लिट्स एपियर ओन लोवर सर्फेश और इंफेक्शन हो जाएगा नौस्टॉक का यह इंफेक्ट कर देगी स्पोर्स को स्पोर्स जर्मिनेशन और गेमिट ओफाइट का फॉर्मेशन है डाइग्रमेटिकली सो किया गया है स्पोर्स यह स्पोर्स टैटराड है इसमें स्पोर्स दिखाई दे रहा है अब इसमें डिवीजन होगा यह सक्सेशिब डिवीजन होते जाएगे यह इसे स्टेजिस बनती जाएगी यह मल्टी चैलिलर और यह अल्टिमेटली आपका गेमिट ओफाइट बनके तहीयार होगा यह कंप्लीट हो गया अब हम इसकी लाइफ साइकल देखेंगे इसकी लाइफ साइकल में क्या क्या है इसकी मेटिक रिप्रिजेंटेशन दीखेंगे पहले एंथुस्रोज थैलस यह डिप्लॉइड होगा इसमें अगर बेजिटेटिव रिप्रॉड़क्शन होगा तो कोई अलग चैंजिस ही नहीं आएगे तो यह किस-किस टाइप से होता है पर्सिस्टेंट ग्रोइंग फाइसस से ट्यूबर से फ्रेग्मेंटेशन से सिंप्ली धैलस बन जाएगा अगर जब सेक्शोल रिप्रॉक्शन होगा तब क्या टीकर्च डाइप साइकल में फो देखने वाले एन्थार्च वेल slippery tab ऐंटेव बनाएंग यह ठीड़ा बनाएंगगे एंथरीरिग तो जाइगोड फिर एम्री फिर इस पोरोगोनियम और यह दूसरी अलग नेक्स्ट टाइप का जो बेजिटेटर ट्रक्षन है एपोस्पोरी उससे डिपलोड गेमिट फाइट थैलस बन जाएगा इस पोरोगोनियम से आगे के डिपलप्मेंट नहीं होगे यह अलग स्फिर्वेशन होगा क्रोमोशों का क्रोमोशों के नमर हाफ रह जाएगे अब यह सारे अप्लोइड होगे इस पोर मदर से वह मैं यूसिस से पूर्ट टैट्राड से स्पोर और स्पोर से स्पोर जर्मिनेशन होके अल्टिमेटली एंट्स रुश्वार्स का थैलस बन अब हम एफनेटीज औफ इन्टो से पढ़ेंगे जो एन्टो सिरोस के कौन-कौन से रहे समों प्रीविटीज वह हैं हम वहLG से मिलते हैं और जो लुवर ब्राइब है उन्हें से मिलते हैं और कौन-कौन से करेक्टर होते हैं जो कि हाइयर डिप करेक्टर्वायट पाहिट से तो हम देखते हैं चलौन चलो प्रिमिंटीब और द जो है क्रेक्टर्स और उन बंफिर MA चीक्र कल्व सब्सक्राइब ट्रोप्लाइब क्लोडी ग Mercilum安ट अभी और ॐचygen अलगी फ्वं फॉर्म स्ट्राइश ग्रेंस्टि प्रिफरी जो स्ट्रॉकट्रों फंक्शन प्रेम हो गाली जैसा और छर्उ्टर मनाएगी फियंगी में पड्र बसेंट क्या। जो राइट सफ़ेंट से ग्रृइबर फैंट बोली दुनेंगे । जैसे और प्लांट बॉडी है और कोई डिफ्रेंशियेशन नहीं है टिशू का जैसे के पहलिया में है सिमिलर एपिकल ग्रोथ एपिकल ग्रोथ सिमिलर है बाइफ लेट एंथ्रेजॉइट दौनों में है परिकलाइल डिविजन सप्राइट ऐंपिशीं में अन्डोथीशं एंडोथीशम और एंपिशLS को पेरीивают करेट करेगब अर्ट कि फपोरर्यम डिफरेंशियुट होगी और मतर सैल और इलेटर मतर सैल तो ये सयं मदलब करते restriction उनसे कैसे resemble करता है कैसे similar रही है यह देखते हैं हम characters presence of highly differentiated and ventilated system in capsule ball highly differentiated and ventilated system होगा capsule ball में presence of columnella endothacial in origin जो columnella होगा present होगा और origin होगा उसका endothacial presence of reduced archysporium जो archysporium होगी वो reduced होगी archysporium arcs over the columnella like sphagnum archysporium होगी और करेगी columnella के उपर और sphagnum की तरह यह हो गई similarity with mosses अब resemblances with terrophyte terrophyte से क्या character match करते हैं यह देखेंगे हम gametophytic plant body resemblances with the fern prothelus prothelus जो fern का prothelus होता है उसकी तरह इसकी gametophytic body होती है shankan sex organs इसके sex organs दसे हुए होते हैं जैसे कि terrophyte में होते हैं उसी तरह इसमें भी थैलस में दसे हुए होते हैं structure of archegonium is similar और जो archegonium का structure है वो भी similar है किसके जैसा terrophyte के जैसा तो यह हो गई इसकी similarity terrophyte से हमने इसकी एफिनिटीज देख लिए और इस और का structure देख लिए देख लिए कैप्सियूल का यह सारे टॉपिक हमने आज कवर कर लिए और इसी के साथ एंड होता है हमारा chapter sorry topic anthoceros जो प्लांट का description बढ़ना था हमें हो आज एंड हो गया तो आपको वीडियो कैसी लगी आप जरूर बताएं कमेंट में और वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और ज्यादा से ज्यादा आपने प्लांट्स है रिक्षिया मरकेंजिया और ब्राइफाइट्स के करेक्टर्स यह सारी चीज़े नहीं पढ़ी है तो चैनल पर एक प्लेलिस्ट अबेलेबल है आप जाके वह कंप्लीट कर लीजिए अपनी यूनिट फस्ट और यह प्लांट कंप्लीट हो गया अब